Hello everyone, welcome back to Annu Miss. So friends, अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है और ग्रेजुएशन के बाद आप अभी कहीं जॉब नहीं कर रहे हो तो आप जो है कुछ ऐसे टॉप प्रोफेशनल कोर्स हैं COMPUTER के फील्ड में जिसे करके आप जो है कहीं ना कहीं किसी भी कंपनी में बहुत ही अच्छी सैलरी पैकेज पे जॉब कर सकते हैं, जिसकी डिमांड जो है हर कंपनी में आज के डेट में बहुत ही ज़्यादा चल रही है और इन फ्यूचर भी जो है बहुत ज़्यादा चलने वाली है। तो आज हम जो है top five computer professional course के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं, सबसे पहला जो हमारा top five professional computer course में जो आता है कोर्स, वो है डाटा साइंस का कोर्स, ठीक है, जो कि बहुत ही डिमांडेबल कोर्स माना जा रहा है आज के डेट में COMPUTER के फील्ड में। एक प्रोफेशनल कोर्स में टॉप लेवल में चल रहा है डाटा साइंटिस्ट का कोर्स, ठीक है, जिसे कि इसकी डिमांड जो है हर कंपनी में चल रही है। एक डाटा साइंटिस्ट के तौर पर डाटा को जो है स्टोर करने के लिए आप जानते हैं कि हर कंपनी में जो है कहीं ना कहीं जो है डाटा पे ही हर वर्क हो रहा है। तो डाटा को सेफ्टी रखने के लिए, डाटा को स्टोर करने के लिए जो है एक डाटा साइंटिस्ट की प्रॉपर तरीके से जरूरत होती है। तो डाटा साइंटिस्ट की डिमांड जो है बहुत ही ज़्यादा है और इन फ्यूचर भी ये जो है बहुत डिमांड में रहने वाला है। तो ये प्रोफेशनल कोर्स जो है आप कर सकते हो, जो कि आपका PG diploma in data science के नाम से ये कोर्स है जिसे कि आप कर सकते हो। इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें तो ये जो है आपने अगर बीएससी कर लिया है, ठीक है, ग्रेजुएशन में आपने बीएससी किया है, बीसीए किया है या फिर आपने बीटेक किया है और आप अभी कहीं जॉब नहीं कर रहे हो, आप कुछ इस प्रकार का प्रोफेशनल कोर्स करना चाहते हो जिससे आपकी वैल्यू जो है थोड़ा और बढ़ जाए, ठीक है, तो आप जो है डाटा साइंटिस्ट का यानी कि डाटा साइंस का कोर्स जो है आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें सैलरी पैकेज की तो ये कोर्स करने के बाद अगर आप कहीं जॉब पे रखे जा रहे हो, आपको जॉब मिल रही है, तो आपकी कम से कम जो सैलरी है चार से पाँच लाख पर एनम जो है आपकी सैलरी इसमें जाती है, ठीक है। और आगे जो है एक्सपीरियंस के आधार पर, आपके वर्क के आधार पर भी आपकी सैलरी जो है इंक्रीज हो सकती है, ठीक है। तो अगर आप साइंस बैकग्राउंड से ग्रेजुएशन आपने किया हुआ है तो आपके लिए सबसे बेस्ट जो प्रोफेशनल कोर्स है COMPUTER के फील्ड में वो है डाटा साइंस का कोर्स, क्लियर। सेकेंड पॉइंट की अगर बात करें, जो सेकेंड नंबर पे हमारा COMPUTER course आता है प्रोफेशनल कोर्स में, वो है आपका बिग डाटा इंजीनियर। ये भी कोर्स बहुत ही अच्छा है और ये भी डिमांड में चल रहा है, ठीक है, जो कि आपका PG diploma in big data engineer के नाम से ये कोर्स है, ठीक है। इसमें जो है आप डिप्लोमा कर सकते हैं। अगर आपने बीसी बीएससी किया हुआ है, बीसीए किया हुआ है, बीटेक आपने किया हुआ है, इस प्रकार का आपने कोई ग्रेजुएशन किया हुआ है, या फिर जो है ये कोर्स आप इंटरमीडिएट के बाद भी कर सकते हो। अगर आपने इंटरमीडिएट साइंस स्ट्रीम से किया हुआ है तो आप जो है बिग डाटा इंजीनियर का जो कोर्स है आप इसे कर सकते हो, ठीक है।
फीस की अगर हम बात करें तो इसमें जो फीस होती है आपकी वन टू टू लाख इसमें फीस आपकी एक एवरेज फीस जो है चल जाती है, ठीक है। और सैलरी की बात करें तो ये भी जो है इसमें भी आपको काफ़ी अच्छी खासी सैलरी मिलने वाली है, क्योंकि ये भी Computer Course बहुत ही अच्छा है और इसकी भी डिमांड आज के डेट में हर कंपनी में चल रही है, ठीक है। तो देखिए इसकी सैलरी जो है आपकी कम से कम चार से दस लाख पर एनम आपकी सैलरी जा सकती है और आगे आपके जो है वर्क के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी इंक्रीज भी इसमें होती रहती है, ठीक है। थर्ड जो हमारा Computer Course आता है वो है आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स भी बहुत ही अच्छा है, जैसे कि इसका जो यूज होता है आप देख रहे हैं रोबोट जो है दिन पर दिन जो है ग्रो अप होता रह रहा है, हर काम जो है रोबोट के माध्यम से हो रहा है, हर चीज जो है रोबोटिक हो गई है, ठीक है। तो अभी तो इतना है और आगे फ्यूचर में भी जो है ये और भी आगे जाने वाला है, तो डिमांड इसकी और भी ज्यादा बढ़ने वाली है। तो आप जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो है कोर्स कर सकते हैं, जो कि आपका बीटेक या फिर बीई जो है इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कर सकते हैं। ये भी बहुत ही अच्छा जो है माना जा रहा है। अगर हम इसके एलिजिबिलिटी की बात करें तो ये जो है इंटरमीडिएट के बाद ही, बाद ही जो है आप इसे कर सकते हो। इंटरमीडिएट अगर आप साइंस बैकग्राउंड से किए हुए हो, ठीक है, तो आप जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जो है बीटेक या फिर बीए जो है आप कर सकते हो, ठीक है। फीस की अगर बात करें तो फीस इसमें जो है एक एवरेज फीस की बात करें तो तीन से चार लाख जो है इसमें आपकी फीस लग जाती है। सैलरी इसमें कितनी है तो सैलरी भी इसमें आपको बहुत अच्छी खासी मिलेगी, चार से पंद्रह लाख पर एनम की आपकी जो सैलरी है वो इसमें जा सकती है। कि कम से कम सैलरी हमने यहाँ पर बताया कि एक एवरेज जो सैलरी है, ठीक है। उसके बाद ये भी आपका डिपेंड करता है कि आप कहाँ पर जॉब कर रहे हो, किस टाइप की कंपनी में जॉब कर रहे हो, ठीक है, किस पोस्ट पे आपको रखा जा रहा है, सारी चीजें मैटर करती है और आगे जो है आपकी सैलरी भी इंक्रीज इसमें होती रहती है, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा है और इसके डिमांड आप जानते ही हैं कि आज के डेट में किस लेवल पे चल रहा है और इन फ्यूचर ये तो और भी ज़्यादा चलने वाला है, ठीक है। चलिए फोर्थ पॉइंट की अगर बात करें, फोर्थ जो हमारा आता है वो है डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है। ये भी काफी अच्छा जो है चल रहा है डिजिटल मार्केटिंग। इस समय सब चीजें ऑनलाइन हो गई है, ठीक है। किसी भी कंपनी को अपना सर्विसेज प्रोडक्ट को ऑनलाइन प्रमोट करने के लिए जो है एक डिजिटल मार्केटिंग की जरूरत पड़ रही है, तो इस पोस्ट पे जाने के लिए आपको डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स करना होगा, ठीक है। अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है, ग्रेजुएशन के बाद अगर आप जॉब करना चाहते हैं कि कोई आपको एक अच्छी सैलरी पर जॉब मिले, तो आप जो है कुछ ऐसे प्रोफेशनल कोर्सेज को सेलेक्ट कीजिए जिसके बिहाफ पर आगे आपको एक अच्छी पोस्ट पे जॉब मिल सके, ठीक है। तो डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स भी बहुत ही अच्छा है, आप जो है बिल्कुल कर सकते हैं, यानी कि डिप्लोमा इन डिजिटल मार्केटिंग, इसमें आप डिप्लोमा कर सकते हो।
ठीक है। इंटरमीडिएट अगर आपने किया हुआ है, किसी भी स्ट्रीम से आपने किया हुआ है, चाहे आप आर्ट हैं, साइंस है, एनी स्ट्रीम, ठीक है, तो आप डिजिटल मार्केटिंग में डिप्लोमा कर सकते हैं। फीस की बात करें तो एक एवरेज फीस इसमें 20 से जो है पैंतीस हजार की फीस इसमें लगती है। कम ही फीस में आपका ये कोर्स जो है आपका कंप्लीट हो जाता है। तो आप अपनी फाइनेंशियल कंडीशन के अकॉर्डिंग भी जो है कोर्सेज को सेलेक्ट कीजिए। ऐसा नहीं कि आप कोई ऐसा कोर्स सेलेक्ट कीजिए जिसमें कि फीस बहुत ही ज़्यादा है और आप उसे अफोर्ड नहीं कर पाएँ, तो ये भी प्रॉब्लम होती है। तो आप अपने अकॉर्डिंग आप अपनी कंडीशन देख लीजिए कि आप जो है किस कोर्स को करने के लिए योग्य है, तो आप उस कोर्स को कर सकते हैं, ठीक है। पांचवें नंबर पे हम बात करें, पांचवा जो हमारा आता है प्रोफेशनल कोर्स, वो है आपका सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का कोर्स, ठीक है। ये भी बहुत ही अच्छा है, डिप्लोमा इन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का कोर्स आप कर सकते हैं, जिसमें कि ये कोर्स करने के बाद आप एक सॉफ्टवेयर डेवलपर बन जाते हैं। और सॉफ्टवेयर डेवलपर की आज के डेट में कितनी डिमांड है ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हर काम आपका सॉफ्टवेयर पे ही हो रहा है, आप जानते हैं लैपटॉप COMPUTER पे कोई भी वर्क हो रहा है, बिना सॉफ्टवेयर के कोई भी वर्क नहीं होना है। हर कंपनी को जो है बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स की जरूरत होती है, ठीक है। हर कंपनी को जो है उसके वर्क के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स की जरूरत होती है। तो एक सॉफ्टवेयर डेवलपर की भी बहुत ही ज़्यादा डिमांड है। अगर आप एक सॉफ्टवेयर डेवलपर बनना चाहते हैं तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का आप इसमें कोर्स कर सकते हैं, जिसमें कि आपको जो है कोडिंग बताई जाती है, बहुत सारे लैंग्वेजेस होते हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी, सॉफ्टवेयर कैसे डेवलप किया जाएगा, ये सभी चीज़ें जो है आपको इसमें बताई जाएगी, ठीक है। इसके एलिजिबिलिटी की अगर बात करें तो एलिजिबिलिटी इसमें जो है इंटरमीडिएट है, इंटरमीडिएट के बाद ही जो है आप ये कोर्स कर सकते हो, ठीक है। इंटरमीडिएट अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हो तो आप जो है ये डिप्लोमा कोर्स कर सकते हो, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का कोर्स, ठीक है।